उधर प्रधानमंत्री NARENDRA MODI ने दिल्ली में NCC कैडेट्स को संबोधित करते हुए PAKISTAN को निशाने पर लिया। पीएम ने कहा कि पड़ोसी देश हमसे तीन तीन युद्ध हार चुका है और हमारी आर्मी PAKISTAN को हराने में हफ्ते दस दिन का समय लेती है। पीएम ने कहा कि PAKISTAN हारने के बाद प्रॉक्सी वॉर शुरू कर देता है। वहीं जम्मू कश्मीर का जिक्र करते हुए पीएम ने कहा कि कश्मीर भारत की मुकुटमणि है। पीएम ने कहा कि सत्तर साल बाद वहां से आर्टिकल तीन सौ सत्तर को हटाया गया। वहीं बीती कांग्रेस सरकार पर बरसते हुए पीएम ने कहा कि ऐसे माहौल में जब भी हमारी सेना एक्शन के लिए कहती थी उसे टाल दिया जाता था। पीएम ने कहा कि आज युवा सोच है, युवा मन के साथ देश आगे बढ़ रहा है और इसलिए वो सर्जिकल स्ट्राइक करता है, एयर स्ट्राइक करता है और आतंक के सरपरस्तों को उनके घर में जाकर सबक सिखाता है।
हम जानते हैं कि हमारा पड़ोसी देश हमसे तीन तीन युद्ध हार चुका है। हमारी सेनाओं को उसे धूल चटाने में हफ्ते दस दिन से ज्यादा का समय नहीं लगता। ऐसे में वो दशकों से भारत के खिलाफ छद्म युद्ध, प्रॉक्सी वॉर लड़ रहा है। इसी प्रॉक्सी वॉर में भारत के हजारों नागरिक मारे गए, हजारों जवान शहीद हो गए। लेकिन इसके पहले इस, इसे लेकर के क्या सोच थी? वो लोग सोचते थे कि आतंकवाद, ये आतंकी हमले, ये बम धमाके, ये तो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है। इसी सोच की वजह से बम धमाके होते गए। सत्तर साल बाद वहां से आर्टिकल तीन सौ सत्तर को हटाया जा चुका है। आज विश्व में हमारे देश की पहचान युवा देश के रूप में है। देश के पैंसठ परसेंट से ज्यादा लोग पैंतीस वर्ष से कम उम्र के हैं। देश युवा है, इसका हमें गर्व है, लेकिन देश की सोच युवा हो, ये हमारा दायित्व होना चाहिए।